देखिए फ्रेंड, अभी हम क्या करते हैं कि हमें मान लो एक इन जनरल कोई जेड एन दे दिया जाए, जैसे मान लो हमें दे दिया जाए जेड फोर, और हम जानते कौन होता है, जीरो वन टू थ्री, ये एलिमेंट होते हैं। ऑपरेशन क्या होता है, एडिशन मॉडल ऑफ फोर और मल्टीप्लीकेशन मॉडल ऑफ फोर, ये है। और जैसे हम सभी जानते हैं जेड एन हमेशा रिंग बनता है, ये रिंग तो है, क्या है ये रिंग है। और मैं आपसे ये कहूं कि इसके क्या निकालो, आइडेम्पोटेंट एलिमेंट निकालो और नीलपोटेंट एलिमेंट निकालो। मैं आपसे ये कहूं how many, how many idempotent element और how many nilpotent element, ये मैं आपसे पूछ लूं इसके अंदर। देखो सबसे पहले हम निकालते हैं आइडेम्पोटेंट। आइडेम्पोटेंट मींस ए का स्क्वायर करें तो वापस ए आता है। देखते हैं कितनी एलिमेंट है। यहां देखो जीरो का स्क्वायर जीरो, वन का स्क्वायर वन, टू का स्क्वायर फोर, फोर भी लाइक है जीरो, थ्री का स्क्वायर नाइन, नाइन भी लाइक है वन। तो दो ऐसे एलिमेंट मिले हैं आइडेम्पोटेंट, कौन, जीरो और वन। तो how many idempotent element there, two. Nilpotent की के जीरो की पावर के करें तो जीरो आएगा, वन, वन की कितनी भी पावर कर लो क्या नहीं आ सकता हमारा, जीरो नहीं, वन है, वन भी नीलपोटेंट है। वन की पावर वन करी वन, वन की पावर टू करी, ऑपरेशन है मल्टीप्लीकेशन मॉडल ऑफ फोर, तो वन की पावर कितनी भी कर लेंगे वन रहेगा, जीरो नहीं आएगा, तो वन तो नीलपोटेंट नहीं बनेगा। टू पे आए, टू की पावर वन करी टू, टू की पावर टू करी फोर, फोर भी लाइक है जीरो, तो टू भी है, थ्री भी नहीं है। तो यहाँ पे अगर आइडेम्पोटेंट एलिमेंट, नीलपोटेंट एलिमेंट की बात करें तो दो है। कौन है नीलपोटेंट, यहाँ नीलपोटेंट एलिमेंट दो एलिमेंट है, कौन, जीरो और दो, दो नीलपोटेंट एलिमेंट है। चलो ये तो हमारे लिए आसान था, जेड फोर था। अगर मान लो हमें कोई ऐसा दे दे, जेड ट्वेंटी हो, जेड थर्टी हो, जेड फोर्टी हो, जेड फिफ्टी हो, और वहां हमसे नीलपोटेंट एलिमेंट पूछ ले, ऐसे निकालना नॉट इजी, ऐसे कैलकुलेट करना आसान काम नहीं है जेड एन का। अब इसकी ट्रिक बताता हूं मैं आपको, क्या है ट्रिक, ध्यान से देखो। हमारे पास जैसे एन है, एन यहां कितना है फोर, इसको प्राइम नंबर में ब्रेक करो। प्राइम नंबर में जब इसको हम ब्रेक करेंगे तो क्या लिखा जाएगा, ये टू की पावर टू, ये लिखा गया, एक ही प्राइम आ गया। और मुझे क्या निकालने हैं, नंबर ऑफ नीलपोटेंट एलिमेंट। क्या निकालने हैं मुझे, नंबर ऑफ नील, पहले तो आइडेम्पोटेंट निकालने हैं। क्या निकालने हैं मुझे, आइडेम्पोटेंट एलिमेंट।
क्या निकालने मुझे? नंबर ऑफ आइडेम्पोटेंट एलिमेंट। तो ये आइडेम्पोटेंट एलिमेंट जो होंगे यहाँ, ये क्या होंगे हमारे पास? एन जब कभी भी कोई ऐसा नंबर हो, प्राइम पी वन की पावर मान लो के वन हो, दूसरा प्राइम के टू पावर हो, तीसरा प्राइम के थ्री पावर हो, फोर्थ प्राइम के फोर पावर हो, ऐसे प्राइम नंबर चलते जा रहे हैं मान लो आर तक, और ये ऐसे ऐसे करते हुए पी आर के आर, ये मान लो प्राइम नंबर की एन है कोई नंबर, उसको प्राइम नंबर की प्रोडक्ट में मैंने लिख दिया, ऐसे आ गई ये, ओके। और आपको क्या देखना हो, नंबर ऑफ आइडेम्पोटेंट एलिमेंट कितने होंगे जेड फोर के अंदर, तो क्या करो, टू की पावर कर दो आर। आर क्या होता है? नंबर ऑफ डिस्टिंक्ट प्राइम, जो ये चार है, चार को प्राइम नंबर की प्रोडक्ट में लिखे, कितने प्राइम नंबर आए? सिर्फ एक ही, तो टू की पावर एक यानी टू। तो दो आइडेम्पोटेंट एलिमेंट होंगे इसके, और जो कि मैंने निकाले भी थे। क्या क्या आया था? एक तो आया था इसका वन, एक आया था जीरो, दो इसके आइडेम्पोटेंट एलिमेंट आए थे। जैसे मान लो मुझे दे दिया जाए जेड टेन, और मेरे से ये कहे जेड टेन के आइडेम्पोटेंट एलिमेंट निकालो, तो टेन को दो प्राइम, टेन को क्या लिखेंगे? टू इंटू फाइव, ये लिखा गया, ठीक है। तो क्या लिखेंगे, आइडेम्पोटेंट एलिमेंट कितने आएँगे इसके? टू की पावर में नंबर ऑफ डिस्टिंक्ट प्राइम, कितने प्राइम है डिस्टिंक्ट? दो, तो कितने आएँगे? चार आइडेम्पोटेंट एलिमेंट आएँगे इसके पास। क्या कहेंगे? जेड टेन के पास जो आइडेम्पोटेंट एलिमेंट होते हैं वो चार होते हैं। आपसे ये पूछे कि बताओ वो कौन कौन से, वो निकालना होगा, बट एग्जाम में हमसे ये नहीं पूछेगा निकालो, निकालने के लिए अगर पूछ लिया तो बाय ऑप्शन कर देंगे कि कौन कौन सा ऐसा है जिसका स्क्वायर करने पे इटसेल्फ आ रहा है। वो हमेशा ये पूछेगा कितने है, और कितने निकालने के लिए टू की पावर में, किसकी? टू की पावर में क्या कर देंगे? नंबर ऑफ डिस्टिंक्ट प्राइम। जैसे ये है, अगर मेरे से ये कहीं निकाल के दिखाओ, एक तो जीरो का स्क्वायर जीरो, एक वन का स्क्वायर वन, टू का तो आएगा नहीं, और थ्री का स्क्वायर भी नहीं, फोर का स्क्वायर सोलह नहीं, पांच का स्क्वायर पच्चीस, पांच का स्क्वायर पच्चीस और पच्चीस भी हो जाएगा जी, यहां पांच हो जाएगा, ये भी आ गया। उसके बाद छः, छः भी हो जाएगा, छः का स्क्वायर छत्तीस, छत्तीस का छः हो जाएगा, ये हो गए चार एलिमेंट आ गए। कौन? जीरो एक पांच छह, तो चार इसके क्या है हमारे आइडेम्पोटेंट एलिमेंट है। कितने हैं? फोर हमारे इसके आइडेम्पोटेंट एलिमेंट है। कितना टाइम लगा हमें? कुछ भी नहीं। जैसे अगर मान लो मुझे जेड थर्टी दे दिया जाए, क्या दे दिया जाए? जेड थर्टी, जैसे ये है zero one two three up to twenty nine, और ये कहे फाइंड इट्स आइडेम्पोटेंट एलिमेंट, कहता है इसके आइडेम्पोटेंट एलिमेंट बताओ कितने होंगे। तो हम क्या करेंगे, एन यहाँ कितना है थर्टी, थर्टी को क्या लिखेंगे two into three into five, तीन डिस्टिंक्ट प्राइम आ गए। तो इसके जो आइडेम्पोटेंट एलिमेंट होंगे वो क्या होंगे, वो होंगे टू की पावर में नम डिस्टिंक्ट प्राइम। कितने प्राइम है, तीन, तो आंसर कितना आएगा आठ। तो इसके आठ आइडेम्पोटेंट एलिमेंट होंगे। कितने होंगे, एट आइडेम्पोटेंट एलिमेंट होंगे। कितना टाइम लग गया, कुछ भी नहीं, और निकाल के देखते उसमें टाइम लगता। जैसे मुझे मान लो ये दे दिया जाए Z thirty two, zero one two thirty one, आपसे ये पूछा जाए इसके कितने आइडेम्पोटेंट एलिमेंट होंगे, तो थर्टी टू को हम क्या लिखेंगे, इसको लिखेंगे टू की पावर फाइव। तो आंसर आइडेम्पोटेंट एलिमेंट क्या आएँगे, टू की पावर डिस्टिंक्ट प्राइम। बत्तीस के डिस्टिंक्ट प्राइम कौन है, एक ही आता है, दो, एक, तो दो की पावर एक यानी कि दो, ये आंसर आ गया। अब जैसे जेड हंड्रेड दे दिया जाए, जेड हंड्रेड दे के और मेरे से ये पूछा जाए how many idempotent element, क्या इसके आइडेम्पोटेंट एलिमेंट कितनी होती है, तो आइडेम्पोटेंट एलिमेंट क्या कहेंगे, हंड्रेड के हंड्रेड को प्राइम फैक्टर करेंगे, टू की पावर टू और फाइव की पावर टू, ये आ गए। तो दो की पावर में कितने प्राइम यूज हुए हैं, दो, दो कौन कौन सा, एक तो दो और एक पांच, तो दो की पावर दो यानी कि चार। तो इसके आइडेम्पोटेंट एलिमेंट कितने आएंगे, चार। क्या बोल देंगे, इसके आइडेम्पोटेंट एलिमेंट कितने आएंगे, चार आइडेम्पोटेंट एलिमेंट आएंगे। ओके, जैसे एक और मान लो मैं आपको ये कहूं जेड, मान लो मैंने ले लिया क्या, प्राइम नंबर ही ले लिया, प्राइम नंबर मान लो मैं, मैंने ले लिया सत्रह, जीरो वन टू सोलह, सत-, सत्रह का तो एक ही फैक्टर होगा, सत्रह ही लिखा जाएगा। तो क्या कहेंगे, एन, एन कितना आ गया सत्रह, एक ही डिस्टिंक्ट प्राइम आया तो क्या लिखा जाएगा, टू की पावर एक, कितनी है, टू की पावर एक प्रोडक्ट। तो कितनी है इसके आइडेम्पोटेंट एलिमेंट, सिर्फ दो ही, कौन कौन, जीरो और एक वन, दो ही है। और दूसरी बात, ये फील्ड बनता, फील्ड के दो ही आइडेम्पोटेंट एलिमेंट होते हैं, जीरो और वन। ओके, इसका मतलब जब कभी भी आपको क्या दे दिया जाए, जेड एन दे दिया जाए, क्या दे दिया जाए आपको, जेड एन, उसका आइडेम्पोटेंट एलिमेंट निकालना सो इजी। क्या है उसका आइडेम्पोटेंट एलिमेंट निकालना सो इजी है, ये बताना कितनी है। जैसे एक और मान लो आपको दे दिया जाए जेड Fifty four, zero one two fifty three, और ये पूछ लूं मैं how many idempotent element there, यहाँ आइडेम्पोटेंट एलिमेंट कितनी है, फिफ्टी फोर के फैक्टर करेंगे, दो इंटू में क्या आएगा सत्ताईस, सत्ताईस को क्या लिख सकते हैं तीन की पावर तीन, ये आ गया। डिस्टिंक्ट प्राइम कितनी आई है दो, तो क्या लिखा जाएगा ये दो की पावर में डिस्टिंक्ट प्राइम कितनी है दो, तो कितने आएंगे चार, तो चार आइडेम्पोटेंट एलिमेंट आएंगे यहाँ। कितने एलिमेंट आएंगे आइडेम्पोटेंट एलिमेंट यहाँ चार। ओके, अब आ जाते हैं नीलपोटेंट के ऊपर कि यहाँ नीलपोटेंट कैसे कैलकुलेट करें। जैसे एक मैं समझा देता हूं, जैसे मान लो जेड फोर में ही समझा रहा हूं, zero one two three operation है मल्टीप्लीकेशन मॉडल ऑफ फोर। Nilpotent element मुझे चेक करना है, एक तो है जीरो, जीरो की पावर वन करी तो जीरो आ गया, एक है टू, टू की पावर टू करी तो जीरो आ गया। दो नीलपोटेंट एलिमेंट है, कितने हैं नीलपोटेंट एलिमेंट दो, एन यहाँ कितना है चार, इसको लिखा दो की पावर दो, क्या लिखा इसको दो की पावर दो। जब भी, जब भी आपको क्या निकालनी हो नंबर ऑफ नीलपोटेंट एलिमेंट, क्या निकालनी हो नीलपोटेंट एलिमेंट, ये निकालने का फॉर्मूला है एन अपॉन में डिस्टिंक्ट प्राइम की प्रोडक्ट, क्या एन अपॉन में डिस्टिंक्ट प्राइम की प्रोडक्ट, या कितने प्राइम है एक ही है तो वो लिख दिया टू, एन कितना है चार अपॉन में दो, तो कितने आएंगे दो, ये आंसर हो गया। जैसे सपोज करो मुझे दे देता वो, हम्म, बीस दे देता, क्या दे देता बीस, मैं लिख लेता हूं, मान लो मुझे क्या दे देता वो जेड ट्वेंटी, एलिमेंट कहां तक चलते नाइनटीन तक, ऑपरेशन क्या होता मल्टीप्लीकेशन मॉडुलो ट्वेंटी, क्या इसको क्या लिखते हैं हम ट्वेंटी को, ट्वेंटी को लिखते हैं टू की पावर टू इंटू फाइव की पावर वन, ये लिखा जाता। मुझे निकालने number of nilpotent element, formula क्या बनेगा एन अपॉन में प्रोडक्ट ऑफ डिस्टिंक्ट प्राइम, दो ही प्राइम है, एक तो कौन है दो और एक कौन है पांच, इनकी प्रोडक्ट एन कितना आया ट्वेंटी अपॉन में टेन, तो दो नीलपोटेंट एलिमेंट आएंगे यहाँ। कितने एलिमेंट आएंगे नीलपोटेंट दो। एक और देखो, जैसे मुझे मान लो जेड थर्टी गिवन हो, कितना गिवन हो जेड थर्टी, कौन है यहाँ zero one two three up to twenty nine, operation क्या है मल्टीप्लीकेशन मॉडुलो थर्टी, थर्टी और एडिशन मॉडुलो थर्टी। अब मान लो मैं आपसे ये कहूँ इसके नीलपोटेंट एलिमेंट निकालो, क्या निकालो नीलपोटेंट एलिमेंट। थर्टी को कैसे लिखेंगे हम, इसको लिखेंगे two into three into five, thirty upon में प्रोडक्ट ऑफ डिस्टिंक्ट प्राइम कितनी आई है, तीनों डिस्टिंक्ट है तो थर्टी कितना आएगा एक, तो सिर्फ इसका एक ही नीलपोटेंट एलिमेंट है और वो कौन है जीरो, जीरो तो हमेशा होता ही है।
ओके, तो इसलिए ये जो है नीलपोटेंट निकालना या फिर आइडेम्पोटेंट निकालना ये बिल्कुल इजी हो जाता है यहाँ। जैसे मान लो हमें ये दे दिया जाए कि जेड एट्टी दे दिया जाए, zero one two seventy nine, operation multiplication eighty और एडिशन एट्टी। मान लो मैं आपको ये कहूँ कि इसके नीलपोटेंट एलिमेंट निकालो, क्या निकालो? Nilpotent as well as idempotent. क्या निकालना है? आइडेम्पोटेंट और नीलपोटेंट एलिमेंट निकालनी है इसके। सबसे पहले आता हूं आइडेम्पोटेंट, एट्टी है प्राइम फैक्टर, दो किया तो चालीस, दो किया तो बीस, दो किया तो सोलह, ये कितना आ गया? सोलह पंजे अस्सी, यानी कि टू की पावर फोर इंटू फाइव, ये आ गया। ठीक है, मुझे निकालना सबसे पहले आइडेम्पोटेंट। आइडेम्पोटेंट एलिमेंट क्या आएगा? टू की पावर जितने नंबर, टू की पावर आर, आर क्या होते हैं? डिस्टिंक्ट प्राइम। कितने प्राइम यूज हुए यहाँ? दो, कौन? दो और पाँच, तो टू की पावर टू यानी कि चार। चार एलिमेंट है आइडेम्पोटेंट। नीलपोटेंट निकालनी है, क्या होगा? एन अपॉन में product of distinct prime. Product distinct prime कौन हुआ है? एक तो टू और एक पाँच है, तो अस्सी अपॉन में दस यानी कि आठ। तो इसका मतलब क्या कहेंगे? आइडेम्पोटेंट एलिमेंट तो चार आए हैं और नीलपोटेंट एलिमेंट आठ आए हैं। क्या कहेंगे यहाँ? आइडेम्पोटेंट एलिमेंट कितने आए हैं? फोर, और नीलपोटेंट एलिमेंट कितने आए हैं? एट। ओके, मान लो सेवेंटी होता, क्या होता ये? सेवेंटी। फिर क्या करते हम? सेवेंटी के फैक्टर करते, क्या था? टू इंटू पैंतीस बनता वो, थ्री और सॉरी फाइव और सेवन बनता वो, ये आ जाते। अब आइडेम्पोटेंट कितने होते हैं हमारे? टू की पावर में डिस्टिंक्ट प्राइम तीन यानी आठ। आइडेम्पोटेंट तो बनते आठ, और नीलपोटेंट कितने बनते? नीलपोटेंट बनते एन अपॉन में प्रोडक्ट ऑफ डिस्टिंक्ट प्राइम, तो वो एट्टी ही आ जाता, तो एट्टी अपॉन में एट्टी यानी कि वन, तो वो नीलपोटेंट आता एक ही, वो जीरो हो जाता। ओके, तो जब कभी भी आपको जेड एन दे रखा हो, क्या गिवन हो आपके पास? जेड एन गिवन हो, उसके आइडेम्पोटेंट या फिर नीलपोटेंट निकालना बिल्कुल इजी वर्क है। क्या है? बिल्कुल इजी वर्क है। अब आ जाते हैं मैट्रिक्स का केस। देखो क्वेश्चन नंबर सेकंड थर्ड को हम करते हैं।
मान लो हमें ये दे दिया जाए क्या, M to Z N, M to Z ये दे दिया जाए। यूजुअल एडिशन और मल्टीप्लीकेशन, जैसे ऐड करते हैं और मल्टीप्लाई करते हैं सेम वही वर्क है। पहले तो इसके नंबर लिखो क्या है, किस टाइप की कलेक्शन है इसके अंदर। इसके पास कलेक्शन है A B C D type की, such that A B C D कहाँ बिलोंग करता है, इंटीजर से। ये है सबसे पहली बात तो ये, ये देखो ए बी सी डी की एंट्री इंटीजर है, दो मैट्रिक्स यहाँ से उठाई आपने, क्या उठाई, इसकी दो मैट्रिक्स उठाई। अगर आप इसकी दो मैट्रिक्स लोगे तो क्या होगा, इस टाइप मान लो मैंने क्या किया, ए और बी कोई दो मैट्रिक्स ले ली यहाँ से एम टू जेड से। अगर मैंने इसकी दो मैट्रिक्स ली, ए किस फॉर्म की होगी, A one B one C one D one, और मैंने बी और मैंने मान ली A two B two C two D two, और फिर बता दिया ये जो A one B one C one D one है ये भी जेड से है, और जो A two B two C two D two है ये भी जेड से। लिख दो चाहे A one B one C one D one, A two B two C two D two, ये कहाँ बिलोंग करते हैं, जेड में। जोड़ किया A plus B, A plus B करेंगे तो क्या आएगा, A one plus A two, B one plus B two, C one plus C two, D one plus D two. ये एक इंटीजर है, ये इंटीजर, ये इंटीजर, तो ये भी क्या आएगा, इंटीजर, ये भी इंटीजर, ये भी इंटीजर, ये भी इंटीजर। तो कुल मिला के ए प्लस बी जो है ये कहाँ जाएगा, ये जाएगा हमारा एम टू जेड एन में, एम टू जेड में। क्यों एम टू जेड में है क्या, collection of all two cross two matrix whose entry coming from Z. अब ये है दो क्रॉस दो की मैट्रिक्स है और इसकी जो, जो एंट्री है वो कहाँ से आ रही है, जेड से, क्योंकि ये इंटीजर, ये इंटीजर, तो ये भी इंटीजर। तो इसका मतलब जो ये है हमारे पास एम टू जेड, ये क्या बन गया, with respect to addition closure property तो होल्ड कर गया। क्या कर गया, क्लोजर। एसोसिएटिव चेक ही नहीं करना, एडिशन में तो एसोसिएटिव होता ही है। क्या ये तो क्लोजर तो होल्ड हो गया। एसोसिएटिव की मैं बात करूं, एसोसिएटिव तो होता ही है, हम जानते हैं ए प्लस बी करो या प्लस सी करो या A plus B plus C करो, ये तो इक्वलिटी आती ही है, तो एसोसिएटिव चेक ही नहीं करना। एग्जिस्टेंस ऑफ आइडेंटिटी, एडिशन की आइडेंटिटी कौन होती है, जीरो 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 जीरो। ये क्या ये एम टू जेड में है? हाँ है, दो क्रॉस दो की मैट्रिक्स है और एंट्री जेड, जेड में क्या जीरो जीरो है? हाँ है। तो एडिशन की आइडेंटिटी भी है इसके पास। एडिटिव इनवर्स उसका नेगेटिव कर दो, अगर मान लो कोई एलिमेंट मैंने लिया ए बी सी डी, किसका एलिमेंट लिया, अगर मान लो मैंने एम टू जेड का लिया, तो क्या कहेंगे, there exist minus A minus B minus C minus D, किसके अंदर जाएगा ये भी एम टू जेड में, सच that in दोनों का जोड़ करेंगे तो एडिशन की आइडेंटिटी आ जाएगी। तो मतलब ये जो है एम टू जेड एडिशन के रिस्पेक्ट में ग्रुप तो बन गया, क्या बन गया, एडिशन के रिस्पेक्ट में group. Property number five, property number fifth में क्या करना है मुझे, को, क्या commutative with respect to addition, A plus B और बी प्लस ए, ये तो इक्वल होता ही है मैट्रिक्स के केस में। क्या कहेंगे, मैट्रिक्स के केस में ए प्लस बी करो या बी प्लस ए करो, ये तो हमारा इक्वल आएगा ही आएगा। पांचवी होल्ड हो गई। Six, closure property with respect to multiplication, हाँ करेगी, मल्टीप्लाई करोगे यही आएगा। सिमिलरली सेवंथ और एट होल्ड हो जाएगी। मतलब ये रिंग तो बन गया, क्या बन गया है, रिंग। अब आगे काम बढ़ाते हैं, ये यूनिटी है या नहीं। अब यूनिटी मल्टीप्लीकेशन की आइडेंटिटी कौन होती है, ये क्या ये इसमें जाएगा, हाँ जाएगा, क्यों, क्योंकि एंट्री इंटीजर है, तो ये यूनिटी भी है। क्या भी है, यूनिटी। कॉम्यूटेटिव नहीं, इन जनरल मैट्रिक्स कॉम्यूटेटिव नहीं होती, क्यों, जैसे एक ले लो वन टू थ्री फोर, एक ले लो आप फोर टू थ्री वन, करो मल्टीप्लाई, क्या आएगा, फोर प्लस सिक्स, आगे मत जाओ, इसको ही देख लेते हैं। नेक्स्ट फोर टू थ्री वन, यहाँ वन टू थ्री फोर करो, क्या आएगा, यहाँ तो पहला एलिमेंट मैच हो रहा है, दूसरा देखते हैं, यह आएगा फोर प्लस सिक्स टेन, आठ प्लस आठ, आठ प्लस आठ सोलह, यहाँ देखते हैं ये ठीक है, दूसरा मैच नहीं होगा, इसकी से करेंगे तो दो प्लस दो चार, यहाँ चार है ये सोलह, तो इक्वल नहीं आया, यानी कि ए बी जो है वो इक्वल नहीं आया इन जनरल बी ए के। ये रहा काउंटर एग्जाम्पल, ये ए और बी, बी और ए इक्वल नहीं आए, नहीं आए तो इसका मतलब क्या है, ये मैट्रिक्स नॉन कम्यूटेटिव। और इन जनरल जो मैट्रिक्स होती है वो नॉन कम्यूटेटिव ही होती है। क्या होती है matrix in general, non commutative ही होती है। एक बात तो कंफर्म हो गई कि ये कम्यूटेटिव ही नहीं है। क्या ये कम्यूटेटिव ही नहीं है, क्या नहीं बन सकता, ये इंटीग्रल डोमेन तो बन ही नहीं सकता। अच्छा दूसरी बात, मैट्रिक्स इन जनरल क्या होती है, विद जीरो डिवाइजर। क्या होती है ये, with zero divisor, matrix with zero divisor होती है इन जर्नल में। कैसे, मैट्रिक्स ले लो एक जीरो वन जीरो जीरो जैसे ये, और बी क्या कर दो, जीरो टू जीरो जीरो, ये भी नॉन जीरो मैट्रिक्स, ये भी नॉन जीरो मैट्रिक्स, मल्टीप्लाई करी ए बी, क्या आएगा इसकी से जीरो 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 ये। और विद जीरो डिवाइजर क्या होता है, दो नॉन जीरो की मल्टीप्लाई जीरो आ जाए, ये नॉन जीरो ये नॉन जीरो, मल्टीप्लाई करी तो क्या आ गई जीरो, यानी कि विद जीरो डिवाइजर हो गई। क्या हो गई, विद जीरो डिवाइजर। अब बात करते हैं किस चीज की, ring unity non zero non commutative with zero, not integral domain. Integral domain नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता, विद जीरो डिवाइजर तो इंटेग्रल डोमेन कहां से हो जाएगा, और इंटेग्रल डोमेन नहीं हो सकता। फिर नोट डिवीजन रिंग, ये डिवीजन रिंग भी नहीं है। क्यों? क्योंकि एवरी नॉन जीरो एलिमेंट का आप मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स नहीं लेके आ सकते। क्यों? क्योंकि मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स तो कब होता है, डिटरमिनेंट नॉन जीरो पे। जैसे मान लो ये ले लिया मैंने एक मैट्रिक्स वन टू जीरो जीरो जीरो, ये नॉन जीरो मैट्रिक्स है, क्या इसका इनवर्स एग्जिस्ट होता है? इसका इनवर्स not exist, not exist. क्या कहेंगे, जो ए का इनवर्स है ये एग्जिस्ट नहीं होता। क्या कहेंगे, ये मैट्रिक्स ले लो, इस नॉन जीरो मैट्रिक्स से इसका इनवर्स एग्जिस्ट नहीं होता। और डिवीजन रिंग ये कहती है एवरी नॉन जीरो एलिमेंट का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स होना चाहिए। क्या कहती है डिवीजन रिंग कि एवरी नॉन जीरो एलिमेंट का क्या होना चाहिए, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स होना चाहिए। जबकि ये मैट्रिक्स मैंने ली ए नॉन जीरो मैट्रिक्स है और इसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स तो नहीं आता, इसका मतलब ये क्या कहेंगे, that is not a division ring. Division ring भी नहीं है, not a field, field नहीं है। अब करैक्टरिस्टिक किससे मल्टीप्लाई करें किस मैट्रिक्स के सारे नंबर जीरो हो जाए, वो तो एक ही केस है। ऑर्डिनरी नंबर सिस्टम में किससे मल्टीप्लाई करें कि सारे, किस नंबर से मल्टीप्लाई करें सारे जीरो हो जाए, तो करैक्टरिस्टिक तो जीरो आएगी। क्या कहेंगे, करैक्टरिस्टिक जो है एम टू जेड की दैट इज जीरो। ओके, फिर आइडेम्पोटेंट एलिमेंट की अगर मैं बात करूं, निलपोटेंट एलिमेंट निकालूं अगर मान लो मैं इसके, क्या निकालूं, निलपोटेंट निकालो। हम ये जानते हैं लोअर सुपर अपर या सुपर लोअर ले लो। जैसे मान लो ये ले ली जीरो के वन जीरो जीरो जीरो, ये एग्जाम्पल उठा लो, या जीरो जीरो के टू जीरो ये उठा लो, ये भी निलपोटेंट है, ये भी निलपोटेंट है। ओके, ये इसकी हो गई मैट्रिक्स निलपोटेंट। आइडेम्पोटेंट, अच्छा कितनी है यहाँ निलपोटेंट मैट्रिक्स, इनफाइनाइट। आइडेम्पोटेंट भी कितनी है, इनफाइनाइट। आइडेम्पोटेंट की अगर मैं बात करूं, एक फेमस ले लो, ये रही एक ये रही एक, ये रही एक, ये रही, और भी ऐसे इनफाइनाइट हम बना सकते हैं इसकी। क्या बना सकते हैं इसकी? इनफाइनाइट मैनी आइडेम्पोटेंट। ओके, क्या कहेंगे हम इसकी? इनफाइनाइट मैनी जो है वो आइडेम्पोटेंट मैट्रिक्स हम बना सकते हैं। नेक्स्ट पे आइए, और इसलिए सामने वाला ये नहीं कहेगा कि निकालो, सिर्फ यहाँ पे एक कुछ निकाल के दिखा देंगे हम। और ये मैंने लिया जेड के लिए। एक बात तो कंफर्म है, जो ये मैट्रिक्स का केस रहेगा यहाँ पे हमेशा, पहली बात तो ये नॉन कम्यूटेटिव रिंग तो ये हमेशा बनेगी, आप यहाँ जेड करो या फिर टू जेड करो, क्यू करो, आर करो, सी करो, मैं ये रिंग तो हमेशा ही रहेगा, ये क्लास तो ऑलवेज होगी। Non commutative matrix in general commute नहीं करती तो ये केस भी रहा करेगा, और नॉन कम्यूटेटिव रहेगी तो ये नॉट इंटेग्रल डोमेन ये भी हमेशा रहेगा यहाँ, और not a with zero divisor ये भी रहेगा, not a division ring ये भी रहेगा, not a field ये भी रहेगा। यानी ये जो प्रॉपर्टी है non commutative with zero divisor, not integral domain, not division ring, not field, ये तो रहेगा। वो बात करता है यूनिटी है या नहीं। अगर यूनिटी इसके पास है तो इसमें जाएगी, इसके पास यूनिटी नहीं है तो इसमें यूनिटी नहीं जाएगी। जैसे एक एग्जाम्पल उठा रहा हूं मैं, जैसे मान लो मैं उठा लेता हूं एम टू टू जेड कर दिया, मतलब अब की बार क्या है, जो एंट्री है वो टू जेड से आ रही है। किससे आ रही है वो? टू जेड से आ रही है। अब टू जेड से अगर मान लो मैंने एंट्री कर दी तो इसका मतलब जी वन जीरो जीरो वन ये चीज तो जा ही नहीं सकता एम टू टू जेड के अंदर। क्यों? क्योंकि this element doesn't belong in two Z, ये टू जेड में नहीं होता एलिमेंट, कहां नहीं होता? टू जेड में। इसका मतलब फिर ये जो एम टू टू जेड है that is not, इसके पास यूनिटी नहीं है। क्या नहीं है इसके पास? यूनिटी। रिंग तो है, नॉन कम्यूटेटिव है, विद जीरो डिवाइजर है, not integral domain, not division ring, not field, और इसके पास यूनिटी भी नहीं है। क्या कह देंगे? इसके पास यूनिटी भी नहीं है। ओके, अब जैसे एक्सरसाइज में मान लो मुझे क्या दे देता सामने वाला, अब कुछ भी चेंज कर सकता है वो, एम टू जेड करे, एम टू थ्री जेड करे, एम टू फोर जेड करे, एम टू पी जेड करे, या फिर एम टू क्यू कर दे, या एम टू are करे, या एम टू सी करे, कॉम्यूटेटिव तो ये होगा ही नहीं, क्या नहीं होगा, ये कॉम्यूटेटिव नहीं होगा, और विद जीरो डिवाइजर होगा, इंटीग्रल डोमेन नहीं होगा, not division ring, not field. और यूनिटी अगर बात करें, अगर यहाँ पे ये जो आप ले रहे हो यहाँ यूनिटी है तो इसमें यूनिटी आएगी, अदरवाइज यूनिटी नहीं आएगी। ओके, अब आ जाते हैं एक नेक्स्ट टाइप के क्वेश्चन पे। इसके ऊपर, अच्छा एम टू एम थ्री के ऊपर आ जाता हूं, एम टू जेड टू और जेड थ्री, छोटा सा फिक्स है, इस पे आ जाते हैं। अब हम मान लो आप ले रहे हो एम टू जेड टू पे आ गए। अब जेड टू पे अगर हम आ गए तो क्या होगा, इसके पास, इसके पास आएंगे A B C D such that A B C D कहाँ बिलोंग करते हैं, जेड टू में, मतलब एलिमेंट कहाँ से है, जीरो और वन से। इसके भरने के तरीके दो, इसके भरने के दो, इसके भरने के दो, इसके भरने के दो, तो टोटल तरीके आएंगे आठ, सॉरी दो गुना दो गुना सोलह। तो इसका ऑर्डर की अगर मैं बात करूं, किसकी, कार्डिनलिटी की बात करूं, तो कार्डिनलिटी जो आएगी किसकी, एम टू जेड टू, कितने एलिमेंट आएंगे यहां, two into two into two into two, इसके भरने के दो, इसके दो, इसके दो, इसके दो, तो दो की पावर चार, यानी कि टोटल एलिमेंट आएंगे सोलह। कितने एलिमेंट है यहां पे, टोटल सोलह एलिमेंट है। ओके, अब ये चेक करते हैं कि ये हमारा रिंग इंटीग्रल डोमेन फील्ड क्या कुछ बनता है। क्या चेक करते हैं इसमें कि ये हमारा कि रिंग बनता है, विद जीरो डिवाइजर है, विदाउट जीरो डिवाइजर है, क्या कुछ है। आइए चेक करते हैं इसको हम।